शुरू में देखो क्या होता है ना, कुछ कंपनीज हैं, सपोज हम फेमिना मिस इंडिया की बात करें या जो भी है, तो वो भी मेरे ख्याल से कुछ एक उनका कोई रजिस्ट्रेशन चार्जेस वगैरह कुछ मिनिमम होता है।
हम्म। हम्म।
लेकिन ये नहीं कि भाई आप लाखों रुपया लेके और आप ये कर रहे हो वो कर रहे हो, तो आपको डिफरेंस मेकआउट करना पड़ेगा, आपको समझना पड़ेगा जाने से पहले।
हम्म। हम्म। देखिए मेरा ना एक दोस्त है, अचानक से वो जॉब छोड़ के छोले बेचने लग जाते हैं।
विक्की उस्ताद घर आया था, उसी से मुझे सारी बातें पता चली हैं।
रिश्ते में तो हम तुम्हारे होस्ट लगते हैं, नाम है आरजे अर्जुन। जी हाँ, नए नए शो की शुरुआत कर दी है भाई हमने आज फिर से। जॉकी टॉकी शो का नाम है और आज शो के साथ साथ हमारे नए मेहमान भी हमारे साथ जुड़े हैं। देखिए जैसे कि आज नया दिन है, नई वीडियो है, नया पॉडकास्ट है, तो साथ साथ हमारे नए मेहमान भी हैं। <laughs> डॉक्टर सुषमा जी, आप बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you, thank you so much Arjun ji.
बिल्कुल मैम, बहुत बहुत स्वागत है। पहले तो बताइए कैसा लग रहा है हमारे शो में आके?
Thank you. मुझे मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, सच में बड़ा एंथुजियास्टिक लग रहा है। अभी आगे बातें करेंगे तो आपका बात करने का स्टाइल ही मुझे बड़ा फैसिनेटिंग लग रहा है।
बिल्कुल। अरे thank you ji, thank you. बहुत मजा आएगा बातें करने में।
<laughs> हाँ जी बिल्कुल, श्योर,
और आपको बता दें, देखिए हम नई नई बातें हम करते रहते हैं, तो आज हम किस बारे में बात करने वाले हैं वो मैं आपको बता देता हूं। हम बात करने वाले एक्टिंग की, हम बात करने वाले मॉडलिंग की, जी हाँ, इस प्रोफेशन की। देखिए हर किसी का सपना होता है, जैसे कि हमने बताया कि बचपन से ही शुरू हो जाता है एक्टर बनने का सपना, किसी का एस्ट्रोनॉट, किसी का कुछ, लेकिन एक्टिंग सबका कॉमन रहता है, सबका कॉमन रहता है।
बिल्कुल। सबका रहता है, बिल्कुल। सब लोग बिल्कुल आ, इस लाइन में जाना ही चाहते हैं इन वन और the other way.
<laughs> जी जी जी, एक्टर बनना मेरा भी बड़ा सपना था यार, एक्टर बनने का, बनूंगा और सपना देखा है तो पूरा होगा। बिल्कुल।
हाँ इंशाल्लाह जरूर पूरा होगा आपका।
<laughs> बिल्कुल।
बिल्कुल।
और देखिए जब सपना है सबका तो सबको उम्मीद भी रहती है कि भाई हमको करें कुछ, हम कुछ बने।
हम्म बिल्कुल।
और बहुत लोगों का रियल में ही सपना है। एक होता है सपना देखा, हाँ भाई फ्लैश चल रहा है दिमाग में, acting करेंगे, मेहनत करना पड़ता है।
हम्म लेकिन उसके लिए मेहनत करना पड़ता है ना। हम्म
और ऐसे ही जिनके सच में सपने हैं, जो सपने बुलंद करना चाहते हैं, तो उनके लिए आज हम बात करेंगे कि आखिर अपना एक्टिंग में करियर कैसे बनाएं, उस मुकाम तक कैसे पहुंचे, वो जो हम पर्दे पर देखते हैं इंसान को, उस पर्दे तक हम कैसे पहुंचे। देखिए पर्दे की बात हो गई है तो हम पर्दे के पीछे से ही हम एक शख्स को निकाल कर ले आए हैं और उनसे बातें करेंगे हम बहुत सारी कि आखिर उस पर्दे के पीछे होता क्या है।
<laughs> my pleasure.
<laughs> जी हाँ, तो देखिए जिंदगी एक फिल्म है और ये हम किरदार निभा रहे हैं और जिंदगी का जो इंसान है वो कलाकार है और उसका फर्ज बनता है कि इस किरदार को बखूबी निभाए।
बिल्कुल। बिल्कुल, सब लोग। हम्म बिल्कुल। हम्म बिल्कुल।
तो लेकिन आज हम बात करने वाले थे असली जो मूवी में चल रहे हैं भाई, <laughs> वो उसी किरदार की। तो आपने काफ़ी कुछ मूवी करी है, जैसे कि हमने जाना, उन मूवी के बारे में आप बताइए पहले तो।
अच्छा, पहले मूवी के बारे में बताऊं, अ, पहले मैं ये बताती हूँ कि मैं एक डॉक्टर हूँ बाय प्रोफेशन, है ना।
बिल्कुल बिल्कुल, जैसे कि हमने जाना, हाँ डॉक्टर हो।
हाँ हाँ हाँ
मेरे को एक और क्वेश्चन दिमाग में आया मेरे, भाई आपके नाम के पीछे आगे डॉक्टर लगा हुआ है, डॉक्टर भी हो एक्टर भी हो, कैसे आपने शिफ्ट कर लिया?
हाँ जी। हाँ वो <laughs> नहीं, मैंने शिफ्ट नहीं किया, मैं साइड बाय साइड दोनों चीज़ें करती हूँ।
Wow,
actually मैं बाय प्रोफेशन डॉक्टर हूँ, डेंटिस्ट हूँ, है ना।
right,
और हरियाणा गवर्नमेंट में मैं डेंटल मेडिकल ऑफिसर के पद पे हूँ, तो काम करती हूँ।
wow wow wow, great.
और साथ साथ क्या हुआ था अर्जुन जी, एक बार आ, मेरा जैसे कॉम्प्लेक्शन थोड़ा डार्क था, है ना, पहले बहुत ज़्यादा था।
हम्म।
तो उसमें क्या होता था ना, जब भी स्कूल में हमारे फंक्शंस होते थे ना, तो हमारे टीचर्स क्या करती थी, नहीं नहीं इसको नहीं लेना है, उसको लेना है, ऐसे होता है, मतलब थोड़ा डिस्क्रिमिनेशन होता है, और नहीं भी होता होगा, कम होता होगा तो हमें ज़्यादा फील होता होगा, आई थिंक सो.
हम्म। हाँ, होता है, होता है, हर होता है, होता है। बिल्कुल सही बात है।
तो मुझे लगता था, तो मेरे दिमाग में एक टीचर ने मेरे सामने बोल दिया, नहीं नहीं इसको नहीं लेना है, ये थोड़ा डार्क है। तो मेरे दिमाग में ना वो चीज़ बैठ गई कि यार मैं तो कुछ कर ही नहीं सकती, है ना।
हम्म।
फिर पेरेंट्स का सपना होता है हमारा बच्चा डॉक्टर बने, ये सब चीज़ें वो लोगों को नहीं समझ में आती है। तो मेरा शुरू से ही था। तो क्या हुआ कि बच्चे थोड़ा ग्रोन अप हो गए, तो एक बार मेरे किसी जानकार के थ्रू एक ऐड निकला।
हम्म। हम्म।
मैंने अपने डॉक्टर साहब से कहा, I was too fatty, I was like of 85 kgs, है ना, I was to fatty. तो मुझे लगा यार मैं कैसे करूँगी ये वो, और मिसेज इंडिया का है, और मिसेज इंडिया का तो मैं कर सकती हूँ because I am Mrs now.
हम्म। हम्म।
तो मैंने सोचा कि पहले तो मुझे वजन घटाना पड़ेगा।
हम्म।
तो डॉक्टर साहब से पहले परमिशन लिया, बोला कि मुझे ये करना है, बोले तुम्हें जो करना कर लो, कोई बात नहीं। उन्होंने मेरे को सपोर्ट किया, तो मैं लग गई पूरा वजन घटाने में, योगा से बाबा रामदेव को चार बजे उठ के देखना और पूरा करना, diet control and each and everything, I did my best.
को सपोर्ट मिल गया, बहुत अच्छी बात है। <laughs>
तो उससे मैंने फिर उसमें अप्लाई किया, तो मुंबई गई, बहुत सारी कंट्रीज़ की लेडीज़ थी, उनमें से हम ट्वेंटी लेडीज़ जो है हम सेलेक्ट हुए।
हम्म। हम्म।
And I was feeling like anything कि यार मैं तो सेलेक्ट हो गई, कॉन्फिडेंस आ गया मेरे अंदर।
हम्म।
तो हम लोग मुंबई चले गए। तो मिसेज इंडिया ग्लोब 2015 में मैंने जीता था, मिसेज आइकॉनिक आइज में टाइटल जीता था वहाँ पे।
हम्म।
फिर उसके बाद से तो इतना मनोबल बढ़ गया मेरा कि यार मैं तो बहुत कुछ कर सकती हूँ, मैं क्यों नहीं किया अभी तक भी ये सब, मैं तो घर तक ही सीमित थी, कुछ नहीं करा और प्रोफेशन में ही।
वाह। बिल्कुल।
तो मेरा शुरू से ही सपना था अर्जुन जी ये।
हम्म। बिल्कुल।
पापा बहुत स्ट्रिक्ट थे, वो चाहते थे पापा मम्मी की मैं डॉक्टर बनूं, उनका सपना पूरा किया सिर्फ उनका मन रखने के लिए, नहीं तो मैं बहुत पहले ही ये सब चीज़ें कर चुकी थी अगर मुझे सपोर्ट मिलता तो।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
तो बस मैंने वो किया। उसके बाद तो फिर मैंने दिल्ली में आके Mrs Grace Haley Delhi and NCR किया, मी एंड मॉम के विनर रही, मिसेस फेस ऑफ इंडिया 2016 में मैंने काफ़ी सारे टाइटल्स, पंजाब केसरी का मैंने शो किया, उसमें मैंने जीता। तो मेरा कॉन्फिडेंस ना मैं मतलब एक टू द पार पहुंच गया कि यार I can do anything I want.
वाह।
तो मेरे में ना एक सेल्फ कॉन्फिडेंस डेवलप हो गया। तो जब मुझे वहाँ पे मुंबई में भी और सब लोगों ने इतना हमारी ग्रूमिंग हुई वहाँ पे सर, बहुत अर्जुन जी हमारी ग्रूमिंग हुई, स्किन के अलग थे, वो अलग थे, सबने कहा आपकी स्माइल बहुत अच्छी है, किसी ने कहा आपकी आईज़ बहुत अच्छी है, किसी ने कहा कुछ ये बहुत अच्छा है।
हम्म। हाँ। हाँ, मैं देख सकता हूँ।
मैंने कहा यार मैंने कभी रिकॉग्नाइज नहीं किया कि मेरा क्या अच्छा है, डॉक्टरी में घुसे रहे अपना पढ़ाई में, तो आई नेवर जज my self, है ना।
हाँ। हम्म। जी हाँ।
तो कभी अपने आप को आकलन नहीं किया मैंने कि मैं क्या हूँ।
हम्म।
तो उस समय लोगों ने महसूस कराया तो I felt so confident.
हम्म।
तो मैं करती गई करती गई करके अब फिर मूवीज़ मिलने लग गई, एक रिकग्नाइजेशन डेवलप हो गई। तो फिर शोज़ के लिए जैसे मैंने शोज़ जीते तो एक लेवल पे पहुँच गए धीरे धीरे।
हाँ।
तो फिर मैंने उत्तराखंड का शो जज किया, बहुत सारे शोज़ जज किए फिर मैंने, हाँ हम्म बहुत सारे शोज़ जज किए मैंने।
वाह, जज भी किया आपने।
और रामपुर जाती थी, मतलब कहीं कहीं भी गई मैं, मतलब दिल्ली, बिहार और भी अदर स्टेट्स में भी मैं गई।
हाँ जी।
शंकर सानी जी को भी लेके गए अपने साथ, सिंगर है ना, पंजाबी सिंगर है, और भी बहुत सारे अपने नोन टूज को।
हम्म। हम्म।
तो एक है ना, मतलब एक पूरा आ, एक नेटवर्क सा बन गया और एक जान पहचान हो गई दिल्ली में और मुंबई में, है ना। तो उसके कॉन्टैक्ट्स मिलते गए मिलते गए करके एक रिकग्नाइजेशन हो गया फेस का, तो उससे बस मुझे काम मिलता गया और मैं करती गई। मुझे अच्छा लगता है, मुझे इंजॉय करती रह गई।
बिल्कुल। बिल्कुल।
जब मैंने मूवी में फर्स्ट मूवी किया मैंने भूखा किसान, वो किसानों के उसके ऊपर था कि आ, कैसे हमारी गवर्नमेंट जो है किसानों को एड नहीं देती है और वो आत्महत्या कर लेते हैं, है ना, गरीबी के कारण।
जी जी। जी जी। जी।
तो उस वो मैंने पहले मूवी की थी, उसमें मेरा मेन रोल था, वाइफ बनी थी मैं किसान की, तो वो बहुत अच्छी गई मूवी। तो ऐसे ऐसे करके एक्सपीरियंस गेन होता गया। फिर मैंने भूखा किसान के बाद वो दीपक मेहरा जी के बैनर तले की थी।
हम्म।
उसके बाद फिर मैंने की मेरा क्या कसूर, जिस जो भी एक सब्जेक्टिव पिक्चर थी। फिर मैंने की क्या कसूर था मेरा, और भी मतलब जाने कितनी पिक्चर। अभी टकीला मेरी रिलीज हो गई है, है ना।
बहुत सारी हाँ।
हाँ, टकीला फीचर फिल्म है, इसके बारे में अभी रुक के बताऊंगी ना।
मैं गिन रहा हूँ मेरी मेरी उंगलियों के गट्टे छोटे हो गए। <laughs> कम पड़ गए यार।
नहीं, वो ब्रेक लेके बताऊंगी ना, एक साथ गुचड़ पुचड़ हो गया।
मैं गिन नहीं पा रहा। आउट हो गया यहाँ से।
तो अभी टकीला जो अभी रिलीज हुए ना, वो मैं अभी बताऊंगी, जब आप दोबारा पूछोगे तब बताऊंगी।
हाँ बिल्कुल उसके बारे में बात करेंगे। टकीला के बारे में बात करने वाले हैं। मैं यहाँ गिन रहा था ऐसे एक।
हाँ। <laughs> मैंने भी सोचा मैंने भी सोचा बोलती जा रही हूँ, कोई कहीं तो ब्रेक मिले मुझे इनके क्वेश्चन की वेट कर।
इतनी लंबी लिस्ट है आपकी। इतनी इत, इतनी लंबी लिस्ट है आपकी।
हाँ, बस बाय गॉड्स ग्रेस धीरे धीरे सब होता चला गया, मेरी फैमिली की सपोर्ट और डॉक्टर साहब के सपोर्ट।
मतलब आप राइट। और बहुत अच्छी बात है देखिए सपोर्ट मिल जाता है ना किसी इंसान का किसी का भी सपोर्ट मिल जाता है ना बढ़ते चले जाते हैं बढ़ते चले जाते हैं।
हाँ, जरूरी है, जरूरी है, है ना।
और देखिए मेरी पता है क्या थिंकिंग है? मैं थोड़ा सा ना टेढ़ा सोचता हूँ।
Okay।
मैं हर चीज़ को मतलब सीधा नहीं सोचता बिल्कुल मेरी थोड़ी सी टेढ़ी थिंकिंग है।
हाँ हाँ, सोचती तो मैं भी थोड़ा टेढ़ा से ही हूँ वैसे, सीधा तो नहीं।
सब जब सपोर्ट ना मिले ना तो मेरे दिमाग का कीड़ा जाग जाता है।
हाँ हाँ।
देखिए मैं ये मानता हूँ कि जब तक सपोर्ट मिल रहा है आजकल के बच्चे आपने देखे हैं कैसे?
ओके। हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
सपोर्ट मिल रहा है सब पेरेंट्स आजकल सपोर्ट कर रहे हैं। पहले पेरेंट्स सपोर्ट नहीं करते थे।
हाँ, नहीं करते थे, बिल्कुल।
अगर सपोर्ट पेरेंट्स का मिल जाता था तो मानो भाई भगवान आ गए भगवान उतर गए अंदर का सपोर्ट कर दिया और नैया निकलने लगे।
हम्म। हाँ, सही बात है। राइट। बिल्कुल बिल्कुल।
आजकल के बच्चों को इतना सपोर्ट मिल रहा है घर वालों को बचपन से ही हर चीज के लिए। हाँ पेरेंट्स यहाँ कर देते हैं हर चीज के लिए।
हाँ, मतलब अब पेरेंट्स को लगने लगा है कि ये भी कोई चीज़ है तो इस पे हम बच्चा हम अप, अपने बच्चे को सपोर्ट करना चाहिए, है ना, चाहे वो सिंगिंग लेके हो, चाहे वो एक्टिंग की फील्ड में हो, तो बच्चों को सपोर्ट करते हैं पेरेंट्स, एजुकेटेड है इसलिए ज़्यादा।
हाँ। हम्म हम्म, हम्म, हाँ सपोर्ट करना चाहिए बहुत अच्छी बात है। ले, हाँ लेकिन बच्चों की जो थिंकिंग बन गई ना सपोर्ट कर ही रहे हैं हो जाएगा हमारा जब करेंगे कर लेंगे जब करेंगे कर लेंगे पैसा फूक ही रहे हैं जब करेंगे कर ही लेंगे।
हो जाएगा। हाँ बिल्कुल।
तो मेरी ये थिंकिंग है मैं अपने घर वालों से बोलता हूँ मुझे सपोर्ट करो ही मत।
हाँ
सपोर्ट करने लग गए मैं ढीठ हो जाऊंगा।
हाँ, ढीले भी हो जाओगे, हाँ, आपको वैल्यू नहीं पता चलेगी ना फिर।
मुझे सपोर्ट करो ही मत। वैल्यू नहीं पता चलेगी मुझे सपोर्ट करो ही मत।
यस, ऑफ कोर्स।
जब सपोर्ट करने लग जाते हैं रहने दो यार।
<laughs> मुझे करने दो।
अब आपके मम्मी पापा सुन रहे होगे, भैया इनको सपोर्ट नहीं करना, हमारा बेटा वैसे ही लायक बन जाएगा।
मैंने कहा सुनो यार सपोर्ट मत करो।
सही बात है।
जी हाँ।
आप भी तो एक अच्छे सिंगर है ना, जो मुझे पता है थोड़ा बहुत।
हाँ, मैं गाता हूँ, ठीक गा लेता हूँ।
हाँ, अच्छे गाते हो।
<laughs> ठीक गा लेता हूँ, thank you बताने के लिए।
हाँ, very nice.
और हाँ जी, जी, जी।
एडिटिव वो है ये आपका हुनर।
और देखिए मैं स्ट्रगल की मैं कुछ बात करता हूँ।
जी।
तो देखिए मेरा ना एक दोस्त है, एक भैया ही कह सकते हो, बड़े सीनियर हैं, उनसे सीनियर है इस फील्ड में।
ओके।
तो उनकी अच्छी बढ़िया जॉब चल रही थी।
ओके।
अचानक से वो जॉब छोड़ के छोले बेचने लग जाते हैं।
ऐसा क्यों?
बताता हूँ। वो जॉब छोड़ के छोले बेचने लग जाते हैं। मैंने फ़ोन करा, भाई क्या हुआ यार? कै- कैसे मतलब जॉब इतनी सही चल रही, छोले क्यों बेच रहा है?
हाँ। स्ट्रेंज है। हाँ हाँ, सही बात है।
सही तो चल रहा है सब। तो कहता है कि देख, जब मैं सक्सेस हो जाऊंगा और मेरी बायोग्राफी बनेगी तो कुछ तो बताने के लिए होना चाहिए भाई मैंने स्ट्रगल करा है कि नहीं करा।
हम्म। हम्म। मतलब स्ट्रगल डालने के लिए मसाला कि ये छोले बेचते थे तो अब ये बन गए, ये बढ़िया है।
हाँ, तो मैं यार ये तो बहुत सही बात करी है, हमको भी करना चाहिए कुछ।
तो हम भी कुछ ऐसा शुरू कर ले, है ना? मैं सोचू मैं भी कुछ कर लूं शुरू ऐसा।
तो हम मैं भी कुछ कर लूं यार, देखो स्ट्रगल डालना पड़ता है जीवन में।
है डाइट वाले वो रेड़ी लगा देते हैं क्या ना, डाइट वाली जिम के बाहर ज्यादा चल रही है।
डाइट वाली ज्यादा चल रही है आजकल, डाइट वाली। एक एक ये डाइट वाली और एक सावरिया कुल्फी, कहीं भी पहुंच जा रहे हो रेडिया।
हाँ, फिर कुल्फी का तो पता नहीं। अच्छा।
जो एक स्टील स्टील की रेडिया नहीं चल रही है, वो ट्रक लगा रहता है पूरा, इतनी चल रही है पूछो ही मत।
हाँ हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। और डाइट वाली तो कमाल ही हो रखा है आजकल, है ना?
बहुत बहुत बिल्कुल। तो जैसे कि उनके उन्होंने स्ट्रगल के बारे में बताया आपने कि भाई देखो स्ट्रगल के लिए होना चाहिए, बढ़िया अच्छा स्ट्रगल है।
ओके। बड़ा फनी स्ट्रगल तरीका है।
तो आपके जीवन में अभी आपने बताया कि भाई इतने इतने मैंने कर लिए हैं, लेकिन उसके पीछे का जो स्ट्रगल है वो मैं आपसे जानना चाहूंगा, वो स्ट्रगल कैसे?
देखो उसके पीछे का भी स्ट्रगल तो है ही अर्जुन जी। आ, अपनी फैमिली को छोड़ के जाना, बच्चे लाइक एक ट्वेल्थ में थी मेरी बिटिया, है ना, उस टाइम पे आ, मतलब आ, वो नाइन्थ में थी बेटी, सॉरी नाइन्थ में बेटी थी और छोटा बेटा था, तो उनको छोड़ के डॉक्टर साहब के भरोसे, फिर जॉब से छुट्टी लेके, तो ये भी एक स्ट्रगल है।
बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म।
और फिर मैं अकेली, मैं सच बताऊं आपको, कभी कहीं नहीं निकली थी। और मुंबई जाना तो मुझे ना बहुत सारे ख्याल आ रहे थे कि यार ये जानकार तो हैं बट इस लेवल के जानकार तो नहीं है ना कि मैं अकेली इनके साथ जा पाऊँ।
जी जी। हम्म। जी जी। तो बेसिकली आप मतलब हाँ, तो बेसिकली आप शादी के बाद आपने acting शुरू करी है।
गलत ख्याल भी आ रहे थे। हाँ, मैंने शादी के बाद शुरू करी है भाई।
भाई धन्य हो ऐसे पति को।
शादी से पहले तो मेरी ग्रूमिंग कुछ थी नहीं, मतलब थोड़ा धीरे धीरे अपने आप को ग्रूम किया।
हम्म।
और मैंने सच बताऊं तो जो मेरी ग्रूमिंग थोड़ी बहुत जो मैं अब दिख रही हूँ, ये आफ्टर 2015 है।
हाँ। हम्म।
2015 से पहले मेरी कोई ग्रूमिंग सेशन मेरा नहीं था और ना ही मैं कुछ बहुत लाइक गुड लुकिंग थी, मतलब नेचुरल जो था वो था।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन जितना मुझे सब कुछ आया है ये मैं इस फील्ड में आने के बाद आया है, जितना ग्रूम अप मैं हुई हूँ।
हम्म।
तो स्ट्रगल तो बहुत था। देखो फैमिली को छोड़ के जाना, बच्चों की पढ़ाई का भी देखना। आज मेरी बिटिया डॉक्टर है, ऐसा नहीं कि मैंने बच्चों की तरफ ध्यान नहीं दिया, बच्चे भी मेरे पूरे सेटल्ड हैं, वो सिंगर भी है मेरी बिटिया आकृति।
हम्म।
और वो डॉक्टरी उसने एमबीबीएस भी कर लिया है, बेटा अभी तैयारी कर रहा है।
हम्म।
तो लाइक बच्चों की पढ़ाई को बीच में छोड़ना, डॉक्टर साहब के भरोसे छोड़ना, फिर सारा अपना शेड्यूल और पहली बार घर से निकलना, है ना, और फिर सब लोग बीच में, फिर जैसे सब, मैं समाज की कभी परवाह नहीं करती, मैं सच्ची बताऊं, लोगों को लगता है ना अरे यार इस टाइम पे ये ऐसे कर रही हैं, बच्चों को छोड़ गए, मैं कभी नहीं सोचती।
हम्म। हम्म। अच्छी बात है। ये नहीं, ये, ये नहीं, ये नहीं सोचना चाहिए ये चार लोग क्या सोचेंगे, नहीं सोचना चाहिए।
हाँ, तो हमने उनको भी इग्नोर किया है ना, अरे यार अब क्या होगा इस एज में, थोड़ा होगा, बच्चे बड़े हो गए, अब थोड़ा अपनी अपनी एज तो ख़त्म हो गई है, है ना, बच्चे बड़े हो गए, बच्चों पे ध्यान देना चाहिए।
हम्म। हम्म।
दे रहे हैं भाई बच्चों पे भी ध्यान, बच्चे भी अच्छे मेरे वो कर रहे हैं, और अपने पे भी ध्यान क्यों ना दे।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
जब फीमेल है अपनी फैमिली में हम लोग इतना इन्वॉल्व हो जाते हैं, अपने पति का या बच्चों का ध्यान रखते रखते, अपने घर का ध्यान रखते रखते अपने आप को हम भूल जाते हैं।
हम्म हम्म हम्म
जो कि मैं सब फीमेल्स को ये मैसेज देना चाहूँगी कि अपने आप को ना भूलें, अपनी आइडेंटिटी ना खोएं। आप में बहुत कुछ है, आप बहुत कुछ, किसी भी एज में कोई भी कुछ भी कर सकता है।
हम्म
एज डजेंट मैटर है ना, age is just a number.
hmm age doesn't age is just a number.
अगर आप देखो अपने आप को फिट रखोगे, अपने आप को ग्रूम रखोगे, तो आपको कौन कहेगा पचास है, पचपन है, पैंतीस है, कुछ भी हो, तो आप बताओ।
सलमान खान कितने साल का है?
हाँ, तो इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता ना।
अमिताभ बच्चन की भी अभी एक फिल्म आई थी, कितने साल के हो गए हैं वो?
वो इस एज में भी काम कर रहे हैं, है ना, वो इस एज में वो हमारे लिए इंस्पिरेशन है।
कल की मूवी आई थी अभी कुछ दिनों पहले। हाँ, इंस्पिरेशन है।
हाँ, तो किसी का ना परवाह करते हुए अपने आप को रखो और अपने आप को भी उतनी इंपॉर्टेंस दो जितनी आप अपनी फैमिली को देते हो।
जी हाँ, फैमिली को देते हो,
बिल्कुल हमारी ड्यूटीज़ हैं, ठीक है, हम उनसे मुंह नहीं मोड़ सकते, लेकिन सबको साथ साथ लेके चलना ही तो हमारी कलाकारी है।
खुद को इम्पोर्टेंस भी देनी चाहिए।
खुद को इंपॉर्टेंस ज़रूर देनी चाहिए। अगर हम खुद को इंपॉर्टेंस देते हम तो खो जाएंगे ना।
जी हाँ,
हमारे अच्छा, हमारे समाज में क्या होता है ना, हम एक रिमोट एरिया में काम कर रहे हैं, पलवल जैसे में रहते हैं ना, तो जॉब की वजह से हम भी यहाँ रह रहे हैं, बिलोंग हम दिल्ली से करते हैं, बट अब तो पलवल के हो गए, जब बीस सालों से पलवल रह रहे हैं तो।
राइट। हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैंने देखा है लोगों की ना, मैं फील्ड में जाती हूँ अपने वर्क को लेके, तो लोगों की क्या होते हैं ना, अम्माएं जो बेचारी होती हैं वो लेडीज़ होते हैं, तो अरे यार बीबी अब थोड़ा ओढ़ना पहनना है, अब तो बच्चे बड़े हो गए हैं, बिंदी नहीं लगाते, बड़े बच्चे बड़े हो गए हैं तो अब बिंदी भी नहीं लगाएंगे।
हम्म। बिंदी नहीं लगाते। हम्म।
Why why you are doing this to you?
hmm.
सब कुछ करो ना यार, तुम्हारी अपनी लाइफ है, उनकी अपनी लाइफ है, बच्चों को ग्रो करने दो, बच्चों को अपनी लाइफ जीने दो, तुम अपनी लाइफ तो जियो, तुम नीरस क्यों बन रहे हो अभी से ही?
सब कुछ करो। हम्म।
भाई अपने दिमाग पे बुढ़ापा ले आए तो उससे क्या तुम्हें मिलेगा? जल्दी बीमार पड़ जाओगे तुम तो, तुम्हारी जिंदगी खत्म होने वाली है, तुम कर रहे हो खुद खत्म अपने आप को।
सही बात है। खुद की हैप्पीनेस कहाँ गई?
हाँ तो बत हाँ हाँ हाँ।
शुरुआती दिनों तो स्ट्रगल में निकाल लिए, घर वाले घर घर से बाहर ही नहीं जाने दे रहे। अब तुम बड़े हो गए हो, अब खुद नहीं शौक कर रहे, अब कर सकते हो तो।
अच्छा, लेडीज का क्या होता है ना, पहले हस्बैंड के अ, पापा के अंडर, पापा ने बाहर नहीं जाने दिया, फिर बड़े भाई हो गए तो उन्होंने नहीं जाने दिया, फिर उसके बाद हस्बैंड आ गए उन्होंने नहीं जाने दिया, फिर उसके बेटे आ गए फिर उन्होंने नहीं जाने दिया।
हाँ। हाँ। हम्म।
तो यार what is this, what the hell is this?
उन्होंने नहीं जाने दिया। What is this? Right.
You should not do like that ना, you should be independent. आज की लेडीज इंडिपेंडेंट है, हम कोई गलत काम नहीं कर रहे हैं, है ना, हम एक अच्छा काम कर रहे हैं, अपना पैशन पूरा कर रहे हैं, अपने आप को जिवा रहे हैं, अपने आप को ग्रूम अप कर रहे हैं, अपने आप की लाइफ बढ़ा रहे हैं।
हम्म, आज की बिल्कुल सही बात है।
मुझे तो, मुझे ऐसा लगता है कि हम अपने आप को स्ट्रांग दिखा रहे हैं।
शौक पूरे करने चाहिए, जिस चीज में उनको खुशी मिलती है ना।
यार हम घर खाली बैठ जाएंगे, हमारे हाथ पैर पहले दुखेंगे जब हम कुछ नहीं करेंगे।
सही बात है, सही बात है, कुछ नहीं करेंगे तो
जब हम बाहर निकलने के लिए तैयार होंगे तो आधा तो एनर्जी वैसे ही हमारा लेवल बढ़ जाएगा।
फिर गोड़ों के दर्द की दवाइयों के पैसे लगते हैं।
हाँ और क्या, <laughs> वही तो। तो अपने आप को मैं तो फीमेल्स को यही सजेस्ट करती हूँ, देखो यही मैसेज देना चाहती हूँ कि सब लोग अपनी ग्रूमिंग के साथ रहो, अपने अच्छा ओढ़ो पहनो, अच्छी एजुकेशन प्राप्त करो, अपनी लाइफ को टू द फुलेस्ट जियो, जो आपका मन करता है करो, बस with in limits, limits in the sense everybody can understand.
हाँ। limits, बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल बहुत सही बात कही आपने। और देखिए आपकी बातों से ना एक एग्जाम्पल नजर आ रहा है यहाँ पे, आप एक एग्जाम्पल हो। देखिए इतना हार्ड काम है, काफ़ी चीज़ें संभालना एक साथ, बच्चों को भी देखना, घर भी संभालना, और जॉब भी आपकी है, ऑफिसर्स की भी सुनना, और आपका जो पैशन है एक्टिंग, उसको भी आप अच्छे तरह से निभा रहे हो।
हम्म, हाँ, जॉब भी, जॉब पे ऑफिसर्स की भी सुनना। <laughs> हाँ। हम्म।
तो ये बहुत अच्छी बात है और बहुत बड़ी बात है कि हाँ ये सारी चीज़ें संभाल ली।
हम्म।
और बहुत मुश्किल काम है जो आपको देखकर लग नहीं रहा मुश्किल है, लग रहा है बहुत आसान है, सबको करना चाहिए।
हाँ, मैं तो आसान बना, मैं तो आसान बना देती हूँ, मैं बड़ी फन लविंग बंदी हूँ।
बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए सबको, मैं तो यही मानता हूँ, मैं भी ऐसा ही हूँ।
हाँ। हाँ।
और क्या कहते हैं कि अब देखिए एक और चीज़ मेरे दिमाग में आ गई, थोड़ा सा एक्टिंग के लोग करियर के बारे में बात कर लेते हैं।
हम्म।
प्लीजेंट्स खेलते हैं, प्लीजेंट्स बता दूं मैं जिनको नहीं पता, मॉडलिंग शोज होते हैं जहाँ पर जैसे फ़ोन में आ जाता है, लोग मॉडलिंग ही सर्च करते हैं, उनके पास आने लग जाते हैं, अपने पास नेटवर्क बहुत बड़ा है आजकल, तो बच्चे अट्रैक्ट हो जाते हैं भाई प्लीजेंट्स को देख के कि भाई मॉडल बन रहे हैं हम, मॉडल बनेंगे हम, लाए फोटो।
हम्म। हम्म, आते हैं बहुत सारे सोशल मीडिया पे। हाँ बिल्कुल आने लग जाए, बहुत बड़ा है, भर दो इसमें भी भर दो, मॉडल बन रहे हैं। हाँ।
और पीजेंट्स में जाते ही उनका पैसा कट जाता है और उनका सपना भी कट जाता है।
हम्म। बिल्कुल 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 बिल्कुल।
तो जा फ्रॉड्स बहुत हो रहे हैं आजकल, पीजेंट्स, मॉडलिंग और इस चीज़ में फ्रॉड्स बहुत है।
फ्रॉड्स बहुत हैं। हम्म हम्म।
लेकिन अ, ऐसी बात नहीं है कि भाई इसमें जेन्युइन नहीं है। जेन्युइन और फ्रॉड में डिफरेंस कैसे पता है, कैसे पता चलता है बताऊं? फ्रॉड आपसे पैसे लेगा, जेन्युइन जो होगा वो पैसे नहीं लेगा,
हम्म। पैसे नहीं लेगा, हाँ बिल्कुल।
आपके टैलेंट को आगे ले जा रहा है, उसकी कमाई हो रही है, वो पैसे नहीं लेगा, जेन्युइन पैसे ही नहीं लेगा।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हाँ बिल्कुल।
जी हाँ।
शुरू में देखो क्या होता है ना, कुछ कंपनीज हैं, सपोज हम फेमिना मिस इंडिया की बात करें या जो भी है, तो वो भी मेरे ख्याल से कुछ एक उनका कोई रजिस्ट्रेशन चार्जेस वगैरह कुछ मिनिमम होता है।
हम्म। हम्म।
लेकिन ये नहीं कि भाई आप लाखों रुपया लेके और आप ये कर रहे हो वो कर रहे हो, तो आपको डिफरेंस मेकआउट करना पड़ेगा, आपको समझना पड़ेगा जाने से पहले कि आप फ्रॉड के चक्कर में तो नहीं पड़ रहे हो, पैसे आप फंसा के बैठ जाओ, कोई शो ही नहीं हो रहा है, आपको कोई, अ, स्टेज ही नहीं मिल रहा है, है ना।
हम्म। हम्म। शो ही नहीं हो रहा है।
और कोशिश करें कि आप जेन्युइन तरीके से जाएं, है ना, तो आप आपको अपने आप को स्मार्ट बनाना पड़ेगा इसके लिए तो।
बिल्कुल। लोग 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 करा भी देते हैं। मेरे साथ एक हुआ था, एक प्लीजेंट मैंने खेला था, ठीक है?
हाँ अच्छा।
उसमें पहले टेम्पलेट दिखाया गया था विनर को एक लाख रुपए दिए जाएँगे।
ओके, तो बाद में वो नहीं था।
ए, एक लाख रुपए दिए जाएँगे विनर को। सुनिए, ग्रैंड फिनाले में जाने के बाद एक लाख रुपए दे दिए जाएँगे, ठीक है?
ओके। ओके।
अब हम गए भाई नोएडा में हुआ पहली बार, हमने नोएडा में दिया।
हम्म हम्म।
आ, उस प्रोडक्शन का नाम तो नहीं बताऊंगा खैर।
हाँ नहीं नहीं। <laughs> ठीक बात है, चलो कोई बात नहीं।
तो उन्होंने कराया भाई प्लीजेंट्स, और पहले फोटो में ही लगा रखा था कि आ, नोरा फतेह आने वाली है।
अच्छा, ये तो अभी की बात है या पहले पहले की बात है?
<laughs> हो गया, एक साल हो गया, नोरा फतेह आने वाली है।
अच्छा हाँ, कुछ टाइम बैक, हाँ मैंने शायद देखा भी था।
हम जाकर वहां पहुंचे, फिर बताया जा रहा है मिलिंद गाबा आ रहा है।
हम्म। अच्छा, इतना था क्या?
<laughs> वहां पहुंचे, कोई आया नहीं, एक रशियन बुला ली इन्होंने।
ओ my God.
<laughs> ठीक है, फिर जाकर हम अपना कर रहे हैं, शो कर रहे हैं, हमारा हो गया।
देखो ये तो डिसअपॉइंटमेंट होती है ना फिर कैंडिडेट को।
हाँ ठीक है। और वहां पर लोग अच्छे ढाई सौ ढाई सौ के करीब हो गए थे इकट्ठे, तीन सौ ढाई सौ स्टूडेंट्स थे जो कर रहे थे।
नोरा फतेही के नाम से, लाइक सेलिब्रिटी के नाम से।
हाँ, नोरा फतेही और सेलिब्रिटी। तो वहां पर हुआ, अपना प्लीजेंट प्लीजेंट करा दिया, अब सबका हो गया। और एक साइड में लेटर पे लिखते जा रहे हैं कौन क्या है, किसका ग्रेड देते जा रहे हैं, ठीक है।
ओके।
बच्चे आ रहे हैं बाहर निकले, किसका किसका क्या है, मेरा ए प्लस है, दूसरा आया मेरा ए प्लस है, तीसरा आया ए प्लस है। अबे विनर कौन होगा, सारे ए प्लस है।
हाँ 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 हाँ।
ठीक है, हम जाते जाते लास्ट में पूछते आ रहे हैं कि भाई विनर कौन होगा, विनर विनर कौन होगा, वो आपको बता दिया जाएगा, आपको इंस्टाग्राम पे डाल दिया जाएगा।
अच्छा, बाद में तो वही होना चाहिए था, तो वही होना चाहिए था, तो भी उसी दिन होता है।
हाँ, स्टोरी स्टोरी पे हाँ कह रहे थे ना आगे ग्रैंड फिन आगे ग्रैंड फिनाले होगा जी। तो फिर आगे जाकर अ, उन्होंने इंस्टाग्राम पे स्टोरी लगाई कि आपके विनर्स हो गए भाई सिलेक्टेड, और जितने थे उनके सबके आगे ए प्लस लगा हुआ था, बाकी गिनती के चार पांच थे जिनके आगे बी है, बाकी सारे ए प्लस थे।
अच्छा, सारे ए प्लस थे, सारे विनर थे।
हाँ, सारे विनर थे।
<laughs> अच्छा, तो फर्स्ट थ्री कोई नहीं था।
और फिर बोले कि अब इनमें से सिलेक्ट होंगे ग्रैंड फिनाले के लिए।
अच्छा।
इतने सारे लोग हैं, किनको सिलेक्ट करोगे?
हाँ सही, किस बेसिस पे?
फिर कॉल कर कर कहते हैं कि तुम आठ हजार रुपये दो ग्रूमिंग के, तुमको ए- दो घंटे की ग्रूमिंग क्लासेस देंगे, फिर आगे जाएंगे।
ओ
तो आठ हजार रुपये कर करके हम्म तो ले लेके ले लेके ले ले कि, कितनों ने आठ हजार दे दिए होंगे, वो कितने आगे चले गए होंगे।
हाँ, तो बच्चा देखो वहीं पे डीमोरलाइज हो गया ना। हाँ सही बात है, बहुत लोगों ने तो नहीं दिए होंगे, देखो इतना भी कोई ना।
फिर वो यहाँ पे पॉज नहीं हुआ, वो भी पूरे इंडिया में फैला रहे हैं काम, वो धीरे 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 करते जा रहे हैं कहीं ना कहीं, और वहाँ भी ये सेम है कि ग्रैंड फिनाले कब होगा पता नहीं।
अच्छा, अभी भी चल रहा है। हाँ, बड़ा हर तरह के लोग हैं इस लाइन में। आप देखो जिसका जिसने कभी किया ही ना हो पेजेंट, वो पेजेंट कर रहा है आजकल, है ना, इकट्ठा पैसा करके।
हाँ बिल्कुल, इकट्ठा पैसा पैसा करके इकट्ठा
पैसा इकट्ठा करना एक वो बड़ा अ, लोगों को दिल्ली में तो बड़ा फैशन सा बन गया है। तो इसलिए मैं तो ये सजेस्ट करूंगी कि अपनी जानकारी के थ्रू जाएं जहाँ भी जाएं, और अपना एक अच्छे बैनर के तले जाएं, जो भी जो पहले से चला आ रहा हो, है ना।
फैशन है। हम्म अच्छे बैनर चले हम्म पहले से चला आ रहा हूँ, क्योंकि नाम ही अलग दिख जाता है।
हाँ, ताकि वो आपको रिजल्ट दे और आप उसके पहले सीजन्स देख चुके हो, है ना, और सीजन्स देख के आप मेकआउट कर सके whether you have to go और नॉट.
हम्म हम्म हम्म
आपका खुद का डिसीजन रहेगा वो। तो पुराने वाले पेजेंट्स जो कर चुके हैं अच्छी तरीके से, उसके में जाएं आप।
हम्म। और मुंबई, हम्म मुंबई सपनों की नगरी जिसको कहा जाता है।
पैशन पूरा करना है तो। हम्म हम्म बिल्कुल।
मैं तो एक इंडस्ट्री एक्टिंग कह सकते हो, <laughs> acting इंडस्ट्री की नगरी में मानता हूँ, क्योंकि वो सबसे बड़ी नगरी है वहीं की।
आपका भी सपना है वहां जाने का? चलो अच्छी बात है, पूरा होगा। हाँ बिल्कुल।
और देखिए एक आर्टिस्ट निकल कर जाता है यहाँ पे, जैसे अपने इस एरिया से कहीं से भी जाकर जाता है, सबसे पहले उसका सपना होता है मुंबई जाना है।
हम्म।
हर आर्टिस्ट का सपना होता है मुंबई जाना है, करियर बनाना है।
मुंबई जाना है। देखो आज आज का यूथ तो सोचता है, आज के टाइम पहले जो यूथ था ना वो बहुत ही स्ट्रगल करके अपने पेरेंट्स को बिना बताए भी या जो भी चीज़ें करके स्ट्रगल करता था वहाँ जाके, है ना, वहाँ स्ट्रगल तो है।
हम्म। करता था। सौ सौ रुपए लेकर जाते थे बंदे।
हाँ बिल्कुल, खाने को नहीं होता था, सोने के लिए जगह आज भी जाता है, है ना।
आज भी जाते हम्म आज भी जाते।
लेकिन आज का और पहले में फ़र्क इतना सा है कि आजकल Social media पे हर कोई एक्टिव है, तो Social media से आपको ना क्लूज मिल जाते हैं चीज़ों के, तो वो आपके लिए थोड़ा सा ईजी बन जाता है, चीज़ें थोड़ा सा ईजी हो जाता है।
हर कोई एक्टिव है। हम्म। ईजी हो जाता है।
But to the ground level अगर आप वहाँ जाके स्ट्रगल करेंगे, वो आप ही जानते हैं कि आप क्या करेंगे।
सही बात है। क्योंकि क्योंकि मेरा हाँ क्योंकि मेरा सवाल भी यही था कि आर्टिस्ट लोग जो भी वहाँ जाकर बनना चाहते हैं वो मुंबई आराम नगर जाते हैं और आराम कर कर आ जाते हैं।
You never know कि आपको चांस मिल ही रहा है। हम्म। हम्म। हाँ।
<laughs> कुछ कर ही नहीं पाते।
आराम नगर तो ढूंढते रह जाते हैं, आराम तो नहीं करते।
ढूंढते रह जाते हैं। क्योंकि आपने बताया वहाँ रेंट इतना महंगा है, वहाँ पे तुमको struggle इतना मिल रहा है।
I know, आई बिल्कुल बिल्कुल।
एक आदमी थोड़ी जा रहा है मुंबई बनने, हजारों लोग जाते हैं, दिन में लाखों लोग जाते हैं, ट्रेनें भर भर के।
देखो हाँ, काम करते रहते हैं वो वहाँ पे, काम करते रहते हैं, लेकिन एक चीज़ उनकी क्लिक हो जाती है, एक चीज़ चल जाए बस उनकी, तब पता चलता है अच्छा भैया इस बंदे ने ये भी किया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं माधुरी दीक्षित जी का अनुपम खेर जी के साथ इंटरव्यू देख रही थी कल, परसों की बात है, है ना।
हम्म। हम्म।
उनका एक वो आता है ना, एक शो आता है अनुपम खेर शो।
हम्म हम्म।
माधुरी दीक्षित की इतनी पिक्चरें मतलब आ, वो हो गई, फ्लॉप हो गई, तब तक हम माधुरी को नहीं जानते थे।
फ्लॉप नहीं जानता था।
जब उसके एक दो तीन चार चला ना गाना, तब हम जानने लगे माधुरी दीक्षित है।
हम्म।
फिर साजन फलाना ढिमकाना इतनी मूवी बाद में, तो हमने तब रिकॉग्नाइज किया उसे।
हम्म।
तो स्ट्रगल तो यार उसने भी किया है, किया है ना उसने भी स्ट्रगल तो।
स्ट्रगल तो सबने करा है।
वो छह सात पिक्चर उसने आ, आ, मिट्टी में उसकी चली गई, वो डिप्रेस हो गई कि यार अरे मेरे मैं तो बनी नहीं acting के लिए, ऐसा कैसे हो सकता है कि छह फिल्में मेरी खत्म ही हो गई।
अब ईश्वर की जिंदगी भी हम्म। हम्म। हम्म।
अच्छे बैनर तले बंदी ने करी, उन डायरेक्टर्स का देखो जिन्होंने उनको लिया होगा, उस बंदी की माधुरी दीक्षित जी की देखो आज कितनी अच्छी वो है, डांसर भी अच्छे, हीरोइन भी अच्छी है, सब कुछ अच्छा है, तो उनका मनोस्थिति क्या रही होगी उस टाइम पे।
बिल्कुल। हीरोइन भी अच्छी है।
तो स्ट्रगल तो हर एक की लाइफ में है।
स्ट्रगल बहुत है। डाउनफॉल से हमको पीछे नहीं हटना चाहिए।
कौन पॉजिटिव लेता है, नेगेटिव लेता है, this matters.
हम्म। Down downfall से हमको निराश नहीं होना चाहिए। पहली बात तो डाउनफॉल सबके जीवन में आते हैं, जैसे मेरे भी चल रहे हैं।
हाँ बस बस, हाँ सबका चलता है, सबका चल जाता है।
<laughs> तो मैं निराश नहीं होता, मैं निराश नहीं होता, अच्छी बात यह है।
हाँ होना भी नहीं चाहिए ना, आप तो यूथ के लिए एग्जाम्पल हो ना फिर, और क्या, और क्या, बिल्कुल हो।
और और जब हम निराश नहीं होते ना, अरे thank you, एग्जाम्पल बनना बहुत बड़ी बात है। <laughs> एक दिन बायोग्राफी बनेगी।
हाँ बिल्कुल बनेगी इंशाल्लाह, पक्का बनेगी।
<laughs> हम पहले तो आपकी देखना चाहते हैं बायोग्राफी।
आमीन। <laughs> मेरी बायोग्राफी तो
तो आ, आपने एक मूवी की बात करी थी अभी, आपकी कौन सी मूवी? टकीला।
हाँ, मेरी टकीला मूवी जो है वो अभी रिलीज हुई है।
विक्की उस्ताद घर आया था, उसी से मुझे सारी बातें पता चली हैं।
भैया जी, हम आपको और राजू को यहाँ से ले जाने आए हैं। नमस्ते चाचा।
जीते रहो, जीते रहो। अरे यही है तुलसी। ये तो बहुत प्यारी बच्ची है।
नमस्ते माँ जी।
बाबूजी, बैंड का क्या होगा? और ताऊ जी, इनका क्या होगा? मेरा छोड़ो, खेतों का क्या होगा?
टकीला, टकीला नाम सुन के वो पब वाली
टकीला टकीला हमने नाम दिया बैंड को।
बैंड को।
ये ना बैंड है जो कि शादियों में गाता वाता है, जैसे टकीला जो मूवी का हमने नाम दिया ना वो बैंड के ऊपर है, है ना?
हाँ। जी। बैंड के ऊपर है। तो एक ही मतलब एक लिए मतलब उस किसी की मतलब उसको इंट्रो कर रहे हैं एक मूवी में बेसिकली बैंड को।
हाँ। हाँ, उस बैंड जो बैंड अंग्रेजों के टाइम से चला आ रहा था, बहुत पुराने टाइम का चला आ रहा है ना एक।
रियल स्टोरी पे बेस्ड है।
हाँ, ये एक रियल स्टोरी पे बेस्ड है, बिल्कुल एक नॉवल पे बेस्ड है।
रियल स्टोरी पे बेस्ड है। ओके।
और इसमें ना एक अ, मतलब एक लड़के की कहानी बताई गई है।
हम्म।
इसमें ये पिक्चर है ना फुल ऑफ इमोशंस भी है, रोना धोना भी है, थोड़ा like serious kind of movie है, सेंटिमेंट्स वाली है, काफ़ी अच्छे देखोगे तो आप एप्पल टीवी पे, गूगल पे और यूट्यूब रेंटल पे, ठीक है, इन तीनों पे रिलीज हुई है, है ना, अच्छे प्लेटफॉर्म पे रिलीज हुई हमारी वो।
हम्म। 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 बिल्कुल देखने वाला है। रेंटल पे। ओके। ओके। रिलीज होने वाली है।
हाँ, इनके डायरेक्टर मिस्टर मुस्तजाब मलिक जी हैं, जो कि एक ग्रेट डायरेक्टर हैं।
ओके।
उन हाँ, बहुत मुंबई और यहाँ पे वो मूवीज़ करते हैं और वो इतने काइंड पर्सन है ना, मैं इसलिए नहीं कह रही कि मैंने उनकी मूवीज़ करी है, कई कई मूवीज़ मैंने उनके साथ की है, मैं उन्हें बड़े दिल से और बड़े करीब से जानती हूँ।
हाँ, नाम सुना है मैंने। हम्म।
He is very down to earth और इतने लबोरियस है, उन्होंने पता नहीं कैसे कैसे करके ग्राउंड लेवल पे मूवी बनाई है।
hmm. हम्म।
इसके लिए हमें फंडिंग वगैरह ज़्यादा नहीं मिली है, अपने लेवल से बनाई है उन्होंने।
हम्म।
तो ये जो टकीला है ना, एक विलेज में एक अ, बोलते हैं ना दलित लड़के के ऊपर कहानी है ये।
हम्म।
तो वो फोक सिंगर होता है बहुत अच्छा, जैसे आप सिंगर हो ना, ऐसे वो सिंगर होता है, वो फोक सिंगर होता है, मतलब जैसे रागनियाँ वगैरह गाते हैं और ये कल्चरल प्रोग्राम्स करते हैं।
हम्म। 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 कल्चरली।
तो ये ना उनके स्ट्रगल पे बताया, उनके स्ट्रगल के बारे में बताया कि जैसे जो गांव के लोग होते हैं बेसिकली, वो उनमें टैलेंट बहुत होता है, होता है ना टैलेंट उनमें, हिडन टैलेंट्स होता है।
हम्म।
तो वो इतना स्ट्रगल करते हैं कि वो दिन में तो काम करते हैं, फार्मिंग करते हैं, अपने अपने कामों पे निकल जाते हैं, लेकिन रात के टाइम में अपने फोक सॉन्ग्स करते हैं, वो रामलीलाज में पार्टिसिपेट करते हैं अपना टैलेंट दिखाने के लिए, है ना।
हम्म। हम्म।
कोई रावण बन रहा है, कोई राम बन रहा है, कुछ कुछ बनते हैं रामलीलाज में।
हम्म।
रासलीलाएं होती थी पहले, नौटंकीज होती थी यूपी साइड में तो काफ़ी, जो कि आजकल धीरे धीरे खत्म होती जा रही है ना नौटंकीज।
काफी खत्म होती जा रही है और वो अ- अलग ही एरा था।
हाँ हाँ, वो अलग ही एरा था।
और क्योंकि टीवी और फोन से कब तक देख लोगे?
देखो Social media जो जो पहले हम ग्राउंड लेवल पे जो एक कल्चर से हम जुड़े हुए थे ना, वो आज है ही नहीं है, और वो हम मिस करते हैं, and which is wrong, which is wrong, which is totally wrong, है ना।
<laughs> आ, आज है ही नहीं। वो था रियल एंटर वो था real entertainment which is wrong.
क्योंकि आ, जो ये मूवी है ना, इसमें हमने स्ट्रगल दिखाया कि लोग कैसे दिन में मेहनत करते हैं, रात में अपना टैलेंट शोकेस करते हैं। तो ये ना अपना यूथ को लेके ग्रुप बना लेता है और उसमें गाता है।
हम्म। ग्रुप।
तो वो वहाँ के जो लोकल लाइक लीडर्स होते हैं और पॉलिटिशियंस कुछ कुछ होते हैं, तो वो इनको ना घर से, गांव से निकाल देते हैं और फिर उसको एंड में मार ही देते हैं लड़के को।
हाँ। हम्म।
तो ऐसी कुछ स्टोरी है।
हम्म।
और इसमें ना, इसमें ये बताने की कोशिश की हमारे डायरेक्टर साहब ने कि ये जो टकीला है, मतलब जैसे गांव के लोग हैं, तो इन लोगों को भी ना कुछ ना कुछ जो इनका स्ट्रगल है, जैसे हमारे यहाँ पे हमारे नेशन में, मतलब हमारे इधर इंडिया में, तो इंडियन प्लेयर्स को, चाहे वो हॉकी प्लेयर हो, कोई भी प्लेयर हो, उनको रिकॉग्नाइजेशन मिलने लगी है, है ना, अदर देन क्रिकेटर्स।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्रिकेटर्स को तो पहले से ही है काफ़ी ज़्यादा, लेकिन और जो जैसे मान लो अभी एक हमारा हरियाणा का लड़का है, वो फेंका था जिसने वो थ्रो किया था, हाँ, तो इन सबको भी गेम्स को जो है हमारी रिकॉग्नाइजेशन मिल रहा है।
हम्म। हम्म। हाँ, नीरज चोपड़ा। अभी भी अभी भी आपको मैं बताऊँ ना, अभी दो दिन पहले या कल, आज भी, कल परसों, मनु भाकर दो ब्रॉन्ज लेकर आई है, दो ब्रॉन्ज दोनों बार,
हाँ, हमारी बिल्कुल मनु भाकर ने देखो ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं, हाँ दो ब्रॉन्ज, और कितने सालों के बाद ये मतलब इंडिया के लिए उन्होंने देखो प्राउड फील कराया इंडिया को, है ना, प्राउड मोमेंट है हम सब के लिए।
कितने सालों के बाद। हम्म। और बहुत प्राउड मोमेंट है। हम्म।
तो इसी तरह से इन लोगों को जो कल्चर से जुड़े हुए और कल्चर को जिंदा रख रहे हैं, किसी समहाउ कल्चरल एक्टिविटीज़ को जिंदा रखने की कोशिश कर रहे हैं, इनको भी सरकार के द्वारा जैसे मनरेगा टाइप स्कीम में कुछ ना कुछ इनको मिलना चाहिए।
हम्म।
एड्स, सपोज कोई कंसेशन मिल जाए, बसों में ड्राइव जा, जा रहे हैं, ट्रैवल कर रहे हैं, ट्रेन में कंसेशन मिल जाए, या फिर मेडिकल एड में इनको कंसेशन, मतलब कुछ ना कुछ इनको सर्टिफिकेशन मिलना चाहिए अवॉर्डीज़ को जो है ना, तो उनको, तो उससे क्या होगा कि उनका मनोबल बढ़ेगा, है ना, और वो और अपने इस टैलेंट को जो है ना जिंदा रख पाएंगे।
हम्म। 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 मिलना चाहिए। हम्म। हम्म। हम्म।
अब हमारे लिए ये भी सोच की बात है, देखो आजकल पहले तो ये अंग्रेज़ों का चलाया हुआ है, चल रहा है हर शादी में, देखो बैंड कितना इंपॉर्टेंट है, बैंड के बिना रौनक नहीं थी, लेकिन आजकल है ना इसकी जगह ना डीजे ने ले लिया है।
हम्म। बैंड इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा। हम्म। बिल्कुल।
मॉडर्नाइजेशन इतनी हो गई है, समय का बदलाव हो गया है, समय इतना फास्ट चल रहा है, तो लोग क्या करते हैं वो टेम्पू में डीजे ही रख लेते हैं, वो बेचारे पीपनी वाले वगैरह और जो सुंदर सुंदर ड्रेस पहन के वो चलते थे, है ना, एक वो चीज़ें ख़त्म होती जा रही है।
हम्म। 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 हम्म।
तो उसके लिए भी मतलब हमारे डायरेक्टर साहब ने दिखाया कि यार ये भी एक चिंताजनक बात है।
जी। एक तो एक तो इसकी चीज़ों की वजह से एक एम्प्लॉय एम्प्लॉयमेंट थोड़ी कम हो गई है वाली, हाँ।
हाँ, मैनुअल एम्प्लॉयमेंट तो कभी हो गया है, वो बहुत अच्छा लगता है।
और वो बहुत अच्छा लगता था।
देखो जहाँ जो भी हम एक शादी हो या कोई भी गैदरिंग हो, है ना, हमारे यहाँ पे कहीं भी हमारा समाज ही ऐसा है, सोशल हमारा ऑरा ही ऐसा है कि जब तक लोग इकट्ठे नहीं होंगे ना तो मज़ा नहीं आएगा।
हम्म। राइट। मज़ा नहीं आएगा।
इंडियन कल्चर ही यही कहता है।
कल्चर यही है।
अब हम वेस्टर्न कंट्रीज में चले जाए यार, हाँ मैं बाहर भी जाके आई हूँ, मैंने बाहर देखा लोगों को एक दूसरे से मिलने के लिए अपना आपको सोचना पड़ता है यार, अपने घर वालों से मिलने के लिए भी अपॉइंटमेंट लेनी पड़ती है।
महफिल बनती है लोगों से।
हम अपने ही घर वालों से, अपने ब्रदर सिस्टर से ही हम वहाँ सोचते हैं अच्छा सैटरडे मिलोगे, ओ अच्छा सैटरडे फलाने टाइम पे, इस टाइम पे मैं फ्री हूँ।
हम्म।
तो यार ये चीज़ें अभी यहाँ ख़त्म नहीं हुई है, चल रही हैं, चल इसलिए रही हैं क्योंकि अब हस्बैंड वाइफ दोनों एकाकी फैमिलीज हो गए हैं, न्यूक्लियर फैमिलीज हो गए हैं।
चल रही है। हम्म। हम्म।
पहले तो हम सब इकट्ठे रहा करते थे, ताऊ चाचे मामी चाची सब, किसी के घर में नाश्ता, किसी के घर में खाना, है ना, कल्चर से जुड़े हुए थे हम लोग।
हम्म। हम्म। कल्चर से जुड़े हुए थे।
लेकिन आजकल हमारी न्यूक्लियर फैमिलीज होने के कारण तो हम क्या करते हैं, हस्बैंड वाइफ जॉब पे जा रहे हैं, बच्चे अकेले हैं, तो वो कौन से रिश्तेदार को एंटरटेन कर देंगे, कर देंगे?
हम्म। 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 सही बात है।
Not possible.
जैसा आप बता रहे थे आप तो टाइम देते हो अपने बच्चों को।
हाँ, हम तो दे, मैंने तो अपने यार पंद्रह सत्रह साल होटल में निकाले, होटल जैसी जगह में काम करके निकाला है मैंने, क्योंकि मेरे बच्चे अच्छे से मेरी भी अटेंशन गेन कर पाए।
हाँ। हाँ। हम्म, बिल्कुल।
तो लोग कहते थे यार तुमने तो अपनी सारी ज़िंदगी वहाँ लगा दी। कोई बात नहीं, मैंने अपने बच्चों पे स्पेंड किया है, अपनी जॉब को मैंने जेन्युइनली किया है।
सही बात है।
कैंपस में रही हूँ तो मैंने अपनी जॉब के साथ चीटिंग नहीं करी।
हम्म।
कैंपस में तो आप सोच सकते हो ना, कैंपस में जो बंदा रहेगा कितना काम करेगा, छुट्टी लेके शूट के लिए निकल जाते थे।
हम्म हम्म। हम्म हम्म
तो पूरा प्रॉपर तरीके से। तो हमारा जो कल्चर है ना, इसको ज़िंदा रखने की ज़रूरत है।
हम्म।
धीरे धीरे मॉडर्नाइजेशन हो रहा है हमारे समाज में, लेकिन यार इतना भी ठीक नहीं है ना कि हमारी संस्कृति लुप्त हो जाए।
हम्म।
तो वो सब चीज़ें बताने की कोशिश की है इस मूवी में।
सही बात है। मूवी में बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी स्टोरी है।
यस, टकीला में।
हम्म, मुझे अ,
हाँ, रोने वाली भी है। <laughs> तो मैंने इसमें माँ का रोल किया है, हीरो की जो मदर है ना।
हम्म, अच्छा आपका माँ का रोल है।
हाँ, मेरा माँ का रोल है।
ओके, हम देखने वाले हैं, बिल्कुल देखने वाले हैं।
एक्चुअली ये ना मूवी के डायरेक्टर मुझे काफ़ी लेट मिले थे, तो उन्होंने मेरे को ऑडियो भेजी है कि आप जितने अच्छे एक्टर हैं, मेरे लिए वो वर्ड्स है ना इतने प्रीशियस है, मैं आपको सुनवाऊंगी कि मैं आपको उस हिसाब से रोल नहीं दे पाया क्योंकि आप मुझे लेट मिली।
ओके। हम्म। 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 अरे।
मैं और अच्छा आपको रोल देना चाहता था इसमें, आपने काम इतना अच्छा किया है।
हम्म। हम्म।
तो thank you so much sir को भी thank you बोलूँगी मैं, डायरेक्टर सर को भी।
बिल्कुल। बिल्कुल।
हाँ,
और अ, मतलब आपकी इन बातों से जैसे आपने बताया उनके डायरेक्टर के शब्द, मुझे लग रहा है आप बहुत अच्छे एक्टर हो।
बहुत मेरे मायने रखे हैं, मैं ओवरवेलमिंग एक्सपीरियंस है मेरे लिए।
बहुत अच्छे एक्टर हो।
आ,
और देखिए अ, अब थोड़ा सा मैं उनके लिए बात कर लेता हूँ जो बच्चे उनके लिए सुनने आए हैं कि भाई एक्टिंग लाइन में होता क्या है। अभी जैसे आपकी ये मूवी थी, आपने शूट करी होगी, जब वहाँ पे शूट हुआ होगा तो शूट से पहले क्या-क्या चीज़ें ध्यान में रखवाई जाती हैं, मतलब जो अच्छा एक्ट जाए आपका, जो आप एक्ट दे रहे हो वहाँ पे, आप क्या-क्या करते हो, मतलब क्या आपका, क्या आपके मायने हैं, क्या आपकी थिंकिंग है कि भाई ये चीज़ मैं करूंगी, ऐसे मैं ध्यान रखकर चलूंगी तो जो मेरा जो शूट हो रहा है ये वाला, जो मेरा ये शॉट यहाँ पर लिया जा रहा है, ये बहुत अच्छा जाएगा, बेस्ट जाएगा।
हाँ। हाँ, तो ये अच्छा जाए। देखो सबसे पहले तो सबसे पहले तो ये होता है कि जब भी डायरेक्टर साहब हमें बोलेंगे, हमारी टीम काफ़ी बड़ी टीम होती है, सबसे पहले तो हमें बोलेंगे भाई टाइम निकाल के आना।
हम्म।
सबसे पहले तो टाइमिंग इज़ मोस्ट इम्पॉर्टेंट.
हम्म। हम्म।
उसके बाद आपको इन सब चीज़ों के लिए <laughs> नहीं सबके लिए नहीं, सबके लिए हो गया, सब निकाल के आएंगे ना टाइम।
ये तो काम वालों के लिए हो गया ना, हम जैसे आर्टिस्ट हो उसी के लिए।
अब ऐसे भी बहुत लोग होते हैं यार मेरा फिल्म, मेरा सीन शूट कर लो, फिर मेरे को फलाना काम है मुझे जाना है, वो नहीं चलेगा, आपको टाइम देना पड़ेगा।
हाँ, पुराना काम है, हाँ हाँ हाँ, सही बात है, सही बात है, सही बात है।
आपका कब शॉर्ट है। पर मेरे डायरेक्टर ने मेरे लिए बहुत मतलब बहुत मेरे को ऑब्लाइज किया है कि हाँ ये जॉब वाली है, इसको बीच में जाना पड़ सकता है, तो मतलब मेरे को किया है, मुझे ऑब्लाइज किया है।
ये हाँ। हम्म। हाँ। डॉक्टर है, और डॉक्टर है।
हाँ हाँ, मतलब मुझे किया उन्होंने सच्ची में।
हम्म हम्म हम्म।
तो
तो ये नई बात थी मेरे लिए जो मेरे को पता चली, टाइम निकाल के आना।
टाइम ज़रूरी है, है ना आपको।
हमें लगा हमारे पास पहले से टाइम ही टाइम है।
हाँ, आपको अगर डायरेक्टर सर ने कहा है दो दिन के लिए आना है तो दो दिन के लिए आपको बिल्कुल खाली रखना पड़ेगा अपना दिमाग भी और वो भी।
हाँ, राइट राइट राइट
आपको स्क्रिप्ट पढ़नी पड़ेगी बार बार।
राइट।
स्क्रिप्ट में आप क्यों पढ़ोगे? क्योंकि आपको फील लानी पड़ेगी ना फिर वही वाली, नहीं तो आप दो मिनट में पढ़ के नहीं वो एक्सप्रेशन ला सकते हो।
हम्म। हम्म, सही बात है।
तो आपको स्क्रिप्ट पूरा जेन्युइनली उसको पढ़ना होगा, उसको फील करना होगा, फिर टेक्स होंगे, रिहर्सल होगी, है ना?
वो उस हम्म। राइट रिहर्सल होगी।
और
उस टे उस उस जो स्क्रिप्ट लिखी है ना उसको एक बार जीना होता है हमको।
हाँ, हमें जीना होता है उसको, उस उस कैरेक्टर को ना अपने अंदर घुसाना पड़ता है हमें।
जीना होता है।
दुखी वाला है तो दुखो, चाहे आप कुछ भी याद करके रो, पर आपको रोना है, है ना?
हम्म। वैसे मैंने भी करे हैं मोनोलॉग वगैरह ये सारी चीज़ें खुद लिख के।
ओके ओके, अच्छा, वेरी नाइस, एक्स्ट्रा टैलेंट, एक और टैलेंट, आराम से बात करूंगी बाद में।
खुद लिख के। जी हाँ। टैलेंट आता रहेगा। अब आप सुनते रहोगे, गिनते रहे। जैसे आपके मैं वो गिन रहा था ना शोज, एक दो तीन, मेरे टैलेंट गिनते रहोगे आप।
अरे यार सच्ची में अच्छी बात है ना, मैं लक्की हूँ ना, मतलब आपके साथ बात कर रहे, एक इंटरव्यू कर रहे हैं हम लोग, है ना, पॉडकास्ट।
वो काम नहीं मिल रहा बस। बिल्कुल, मैं भी लकी हूँ। बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ
जी हाँ, तो अब आगे चलते हैं। आप बता रहे थे अब जीना होता है सीन को।
हाँ, और है ना खाना पीना, खाना पीना should not be your priority that time, है ना।
hmm.
आपको अगर खाना मिल रहा है तो खा लो, नहीं मिल रहा है, टाइम नहीं मिल रहा, शूट पूरा नहीं हुआ तो नहीं भी मिलेगा खाना।
नहीं मिलेगा खाना। हम्म।
हाँ, तो you should not question about that. तो आपको एक रॉ कंडीशन में कपड़े चेंज करने हैं, आपको कोई प्रॉपरली वहाँ पे वॉशरूम नहीं मिल रहा है, आपको जहाँ जैसी सिचुएशन है, गांव में जैसा भी है, उसी हालातों में आपको रहना होगा, उन्हीं हालातों में आपको चेंज भी करना होगा।
हम्म। बस हम्म। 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 नहीं, कैसे वो कै, वो कैबिन्स भी तो होते हैं, वो कार्ट होती है, कार होती है एक।
कैबिन्स बनाते हैं, लेकिन ये होता है ना कि कई बार नहीं भी बना पाते, किसी किसी जगह पे नहीं होता है।
हम्म, कई बार किसी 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 लोकेशन पर नहीं हो पाता, टेंट ही लगे होते हैं।
हाँ, नहीं हो पाता है।
हम्म।
हाँ, टेंटों में कर लो, किसी की झोपड़िया में घुस गए, फलाना, ऐसे मतलब ऑबलाइज कर देते लोग।
हम्म। हम्म हम्म, हम्म, हाँ हाँ, मतलब अ, हर फेज आता रहता है acting वगैरह में।
हाँ, ग्राउंड लेवल पे आपको जीना है, एडवेंचर है।
एडवेंचर है, एडवेंचर है, ग्राउंड लेवल पे आपको जीना है,
तो यार हम सब भी तो उसी में से निकले हैं ना, हम कौन सा फॉरेन से आके बसे हैं, तो हम भी तो उसी ग्राउंड लेवल से निकले हैं, है ना।
उसी में से निकलना है। सही बात है। सही सही बात है, सही बात है। और उस उस अ, जो स्क्रिप्ट आपने करी है, तो वो स्क्रिप्ट आपको याद रखने में दिक्कत तो नहीं आती?
तो हर हालात में रहने की आदत है। नहीं, शुरू में बड़ी पैनिक हो जाती थी, एक भी डायलॉग मिस ना हो जाए, <laughs> आती है।
द- हाँ।
कई बार ऐसे नर्वस हो जाता है आदमी जब इतना सारी टीम खड़ी है और वो आप ही को देख रहे हैं और आपका क्लोजअप ले रहे लग रहा है हे भगवान अगर होठ भी इधर से उधर हो गया ना तो सर डांटेंगे चार, मतलब दो टेक भी कुछ नहीं कहेंगे, तीन चार हो गए ना तब तो डांट पड़ेगी यार, what are you doing, है ना।
हम्म, हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ। सही बात है।
तो कई कई बहुत अच्छे होते हैं, नहीं भी वो करते, टाइम लिमिट होते हैं ना, और भी करेक्टर्स होते हैं।
हम्म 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 हम्म।
तो देखो नर्वसनेस तो कई बार होती है, बट अब नहीं होती मुझे।
होती है। अब नहीं, मतलब करते रह जाते हैं ना, करते रहते हैं, करते रहते हैं।
हाँ, अब नहीं, टाइम के साथ साथ।
जैसे हम पहले इंटरव्यूज करते थे, मैं अपने स्टार्टिंग का बताऊं, जब मैंने इंटरव्यू करना शुरू करा था अपने जीवन में, मेरे को बहुत दिमाग का प्रेशर एकदम यहाँ हो जाता था कि अब क्या क्वेश्चन पूछूं।
ओके, नर्वस हो जाते थे। आज भी हम दोनों को बुखार है तब भी हम कर रहे हैं।
हाँ, आज भी बुखार है तब भी हम कर रहे हैं।
कोई बात नहीं।
<laughs> बिल्कुल। तो अब जैसे अब हम धीरे धीरे करते चले गए, करते चले गए, हमको आदत होती चली गई, धीरे धीरे वही एक्सपीरियंस मैटर करता है।
हाँ बिल्कुल।
एक्सपीरियंस आपको प्रोफेशनल और बनाता है, एक्सपीरियंस उस चीज़ को और उभारता है।
बिल्कुल, हाँ बिल्कुल
तो धीरे धीरे वही जो आपकी चीज़ है वो स्मूथ एकदम परफेक्ट होती चली जाती है।
बिल्कुल बिल्कुल, टाइम के साथ साथ।
और हाँ, टाइम के साथ साथ और आगे चलें कि हम बात कर रहे थे कि अब जो हमारे जो एक्टर्स देख रहे हैं, इसको सुन रहे हैं, उनको और क्या आप अपनी तरफ से टिप्स देना चाहेंगे उनके जो एक्टिंग को उनको और भी अच्छा बनाने के लिए, उनका जो डर है कैमरा को फेस करने का, उसको निकालने के लिए?
हाँ जी। देखो सबसे पहले तो मैं कहूँगी कि अपनी जेन्युइनिटी को बरकरार रखें, आप अपने काम के प्रति लॉयल रहें, टाइम की आपको पाबंदी ज़रूर होनी चाहिए। अगर आपको आप अगर टाइम को स्लॉट करके चलेंगे, अपने आप को पाबंद करेंगे टाइम के लिए, बिल्कुल ऑन टाइम आप पहुंचेंगे, तो it will be a great benefit for you, है ना।
हम्म।
तो अपने आप को कैमरा फेस आप जैसे जैसे आप काम करोगे, बी कॉन्फिडेंट अबाउट that. और आप ये जब भी आप काम करोगे, मैं सबसे अच्छा या मैं सबसे अच्छी, तो मेरे में कोई वो नहीं है, I can do it, I can do it, तो you can do it definitely, everyone can do it anything, है ना।
हम्म। hmm. बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। और तो ये बहुत सारी बातें सुनकर बहुत अच्छा लगा मैम आपके साथ बहुत सारी बातें करके।
Thank you so much.
और एट लास्ट हाँ।
अच्छा ये तो बताया नहीं ना, मेरी एक और मूवी रिलीज होने वाली है।
हाँ, एक और मूवी रिलीज होने वाली है। <laughs> बिल्कुल। वो भी बताओ।
अब आप फिर ऐसे गिनोगे तो आप उंगली बताओ कौन सी वाली उंगली पे लेना है, कौन सी उंगली पे, इस हाथ पे ले लो।
हाँ, आ, आप आप इस हाथ पे आ गए। इस हाथ पे ले लो, बताओ।
अभी हमारी इन्हीं वाले डायरेक्टर सर की जो है, डायरेक्टर मुस्तजाब मलिक जी हैं जो है ना, इनकी और संदीप जी जो हैं वो हीरो, जो मेरी इस वाले मूवी में भी जिनकी मैं मदर बनी हूँ, उसमें भी मैंने रोल किया गॉड मस्ट डाई।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
तो गॉड मस्ट डाई भी हमारी आने वाली है। और ये टकीला मूवी का तो मैं एक अच्छी बात बताना ही भूल गया आपको, ये सेवेंटी सेवन्थ केन फिल्म फेस्टिवल में ये प्रदर्शित हुई है इसी साल।
हम्म। हम्म।
वहाँ पे रेड कारपेट पे गए हैं हमारे लोग और वहाँ पे, और नेक्स्ट टाइम मैं भी जाने वाली हूँ सच्ची में इन्हीं डायरेक्टर के साथ।
हम्म। अरे वाओ, ग्रेट, वाओ, बहुत बहुत अच्छी बात है तो।
हाँ सीरियसली, आप देखोगे नेक्स्ट वाले इंटरव्यू के बाद मैं बताऊंगी कि मैं जाके आई हूँ, है ना।
बिल्कुल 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 बिल्कुल, नेक्स्ट इंटरव्यू में यही बात, यही एक्सपीरियंस जानेंगे।
तो ये मूवी, हाँ ये मूवी हमारे वहाँ प्रदर्शित हुई है और बहुत इसने सुर्खियाँ बटोरी है, प्रशंसा बहुत मिली है इसको, है ना।
हाँ। हम्म। हाँ।
और अब वहाँ पे हम लोग गॉड मस्ट डाई दिखाने वाले हैं और उसके बाद उसका भी इंशाल्लाह बहुत अच्छा कुछ होगा, देखते हैं, है ना।
अरे बिल्कुल बिल्कुल।
By God's grace everything will be fine. और एक मेरी लखीमपुर के लुक के अभी हॉल्स में प्रदर्शित होगी, तो उसका हम नेक्स्ट में बताऊंगी कि क्या स्टोरी है, अभी नहीं बताऊंगी स्टोरी, नहीं तो मिक्स हो जाएगा आज हमारी एक स्टोरी टकीला, है ना।
हम्म। हम्म। नेक्स्ट में बताना, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। <laughs> अभी एक स्टोरी जान लेते हैं। <laughs> एक स्टोरी जान ली है। तो जब टकीला रिलीज हो जाए तो मैं आपसे यही कहने वाला हूँ, बिल्कुल देखने जाना।
हाँ टकीला, टकीला हमारी लग चुकी है, हमारे एप्पल टीवी पे है।
बिल्कुल, कहाँ लगने वाली है? ओके, टकीला स्ट्रीम हो गई है।
हाँ बिल्कुल, और लखीमपुर के नहीं, वो हो चुकी है और बहुत अच्छी जा रही है, बड़ी अच्छी रेटिंग्स उसको मिल रही है।
ओके, मुझे लगा रिलीज होने वाली है। ओके। हम्म।
और लखीमपुर के लुक के हॉल में लगेगी, पिक्चर हॉल्स में लगेगी, पलवल में भी लगेगी।
हम्म।
ये कौन सा है, संयम सिनेमा है कोई यहाँ पे, इस हाँ संयम सिनेमा में आ, लगने वाली है, तो उसका भी मैं आपको बताऊंगी।
हम्म। हाँ, सैम। हम्म। हाँ।
वो भी यूथ के ऊपर है, एक जागृत कर रहा है यूथ को।
हाँ। ओके,
आ, बता दूं थोड़ी सी स्टोरी उसकी, एक छोटा सा एक यूथ के ऊपर बनाई है वो स्टोरी, लखीमपुर के लुक्के नाम है उसका।
बता दो जल्दी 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 जल्दी। <laughs> हम्म। हम्म।
तो लखीमपुर का एक लड़का होता है, वो ना आ, क्या होता है कि वो बहुत पढ़ा लिखा है बट अनएम्प्लॉयड है, सरकारी नौकरी नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ल, हर लड़की का बाप अपनी लड़की के लिए सरकारी नौकर, उसको लड़के देखने आते हैं लड़की के लिए, मतलब रिश्ते वाले आते हैं, तो कहते हैं यार सरकारी नौकर नहीं है, इसको नहीं नहीं नहीं, रिजेक्ट कर देते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
डिप्रेशन में आ गया, सोशल मीडिया से कट हो गया। थोड़े दिनों बाद उसको ऐसा आता है कि भाई इसी पे बनाई है कि भाई वो फिर ना लड़की की तरफ अट्रैक्ट हो गया, उसको लेके चला गया, सत्रह साल की नाबालिग लड़की को लेके भाग जाता है, तो शादी करता है कि नहीं वो पिक्चर में पता चलेगा, ठीक है, ये सस्पेंस है।
हम्म। अरे सस्पेंस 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 जारी करना चाहिए।
<laughs> तो ये जल्दी जल्दी नहीं बता दिया।
इंटरेस्टिंग है लेकिन।
इतना स्पॉइलर बहुत है। <laughs> लोग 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 लोगों के अंदर सस्पेंस बना रहना बहुत ज़रूरी है, देखने तभी जाएँगे।
बिल्कुल। तभी तो कि शादी करी नहीं करी उसको ऐसे घुमा फिरा के छोड़ दिया समथिंग लाइक that.
बिल्कुल, तो मैम की जो टकीला रिलीज़ हो गई है हाँ। उसको आप जाकर देखिए और एंजॉय कीजिए और फिर हमको रिव्यू दीजिएगा <laughs> कैसी हुई है।
Thank you.
बिल्कुल।
तो एट द एंड पहले तो मैं आपका धन्यवाद करती हूँ अर्जुन जी, आप भी एक टैलेंटेड एक्टर सिंगर सब कुछ हैं, तो अच्छी हमारी वाइब्स मिली और बड़ा अच्छा रहा आपके साथ टाइम।
बिल्कुल मैम, बहुत बहुत thank you. बिल्कुल।
और आपसे भी बड़ा धन्यवाद मैं संजय मग्गू सर को करना चाहती हूँ, क्योंकि उन्हीं की वजह से, उन्हीं के इनविटेशन पे मैं आज यहाँ आई हूँ और आपसे मिल पाई हूँ, है ना।
जी बिल्कुल। बिल्कुल जी, बिल्कुल बिल्कुल।
तो credit goes to him totally, small credit to you.
बिल्कुल <laughs> बिल्कुल। हाँ, छोटा सा ही बात है।
कोई बात नहीं, हम आपको अगली बार ज़्यादा दे देंगे, बट सर है वो, वो बॉस है भाई, और मैं उन्हें बहुत पहले से जानती हूँ, is just a kind personality really.
अरे सर हैं वो हमारे। हाँ नहीं, वो बॉस है जी। hmm, Right, हम भी जानते हैं।
I love to work with him always, really very रिस्पेक्टफुल, वेरी, हाँ बहुत डाउन टू अर्थ, बहुत अच्छे और जेन्युइन और ईमानदार।
hmm, और बहुत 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 अच्छे इंसान हैं, जैसे मैं जानता हूँ, बिल्कुल। बिल्कुल।
मुझे ईमानदार लोग बहुत पसंद है, सच्ची बता रही हूँ।
बिल्कुल। बिल्कुल।
<laughs> बस मैं इसीलिए अट्रैक्ट होती हूँ ईमानदार लोग।
बिल्कुल, हमारे सर की तारीफ भी करोगे ना, जैसे अभी मूवी गिनते रह गए थे ना।
Words are very less, words are very less to praise for him, है ना।
<laughs> बिल्कुल, हाँ, बिल्कुल। और तो चलिए अब हमारी बातचीत अब यहाँ पे स्टॉप होती है, और भी बात करेंगे लेकिन आने वाले समय में जब मैम की एक और मूवी रिलीज हो जाएगी।
ठीक है, ओके ओके, बस लक्ष्मीपुर रिलीज होने के बाद आओगी फिर, है ना।
<laughs> बिल्कुल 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 बिल्कुल। तो अब जाते जाते मैं आपको यही बताना चाहता हूँ कि देखिए अब आप मॉडल्स के लिए मेरी बस यही टिप्स है, कुछ मैं टिप्स देना चाहूँगा।
ठीक है, हाँ हाँ बिल्कुल,
करियर स्टार्ट करना है तो पोर्टफोलियो बनवा लीजिए, पोर्टफोलियो बहुत ज़रूरी है आपके करियर के लिए। आ, ये ऐसा नहीं कि आपको बना रह जाएगा, ये आगे भी काम आएगा।
हाँ
आपका पोर्टफोलियो बहुत मायने रखता है और अच्छे अच्छे फोटोज उसमें होनी चाहिए, आपके अलग अलग एक्सप्रेशंस, आपके अलग अलग स्टाइल्स।
बिल्कुल। इंट्रो वीडियो अपनी एक, है ना,
बिल्कुल हाँ, एक एक इंट्रो वीडियो आपकी होनी चाहिए, प्रोफाइल लिंक, वाह गिनते गिनवाते जा रहे हैं यार।
प्रोफाइल लिंक।
<laughs> बिल्कुल। और सबसे एक मेन बात, आपका ग्रूमिंग, ग्रूमिंग, ग्रूमिंग पे आपको सबसे ज्यादा ध्यान देना पड़ेगा।
हाँ ग्रूमिंग बहुत ज़रूरी है।
तो ग्रूमिंग क्या है, अपने सेल्फ डेवलपमेंट ही है।
हाँ बस अपने आप को फिट रखे, अच्छा खाए, eat right and eat good and eat at right time, तो सब चीज़ें बहुत मैटर करती है।
हाँ बिल्कुल, बहुत अच्छी बात है।
आप पानी ज़्यादा पिए, अपनी दिनचर्या में योगा को ज़रूर करें, फॉलो ज़रूर करें, क्योंकि मैंने योगा से इतने किलो वजन घटा सकती हूँ तो anybody can do it, it's very easy task.
पानी ज्यादा पिए पूरा, anybody can do it.
तो आप अपना, अपने आप को नियमित रखें, मतलब अपने आप को डिसिप्लिन में रखें ना।
Hmm
एक वर्ड है डिसिप्लिन।
hmm
अगर अपने लिए आप ईमानदार रहेंगे ना, अपने लिए जेन्युइन रहेंगे, अपने लिए क्या बोलते हैं उसे, फोकस्ड रहेंगे, ईमानदार रहेंगे अपने लिए, ऐसे बोलते हैं ना, कोई वर्ड होता है वो कुछ है ऐसा, मेरे को समझ नहीं आ रहा अभी, याद नहीं आ रहा, तो आप कभी हार ही नहीं सकते।
focused. हम्म हम्म हाँ हाँ, जो भी आप बोल दो वही है। बिल्कुल हाँ बिल्कुल सही बात है, आप कभी हार ही नहीं सकते।
Never, never ever.
Anybody can do this.
Yes, anybody can do it.
Anybody can do this. बिल्कुल। तो चलिए अब मेरी बातचीत और मेरा समय बस यहीं तक का था और फिर लौट कर आएंगे एक और नए मेहमान के साथ और एक और नई बातचीत के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, bye bye, tata.
Thank you.
और हाँ, सब्सक्राइब करना मत भूलना।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।